देखिए, इस वीडियो में मैं Gabh kit powder के बारे में बताने वाला हूँ। ये देखिए, स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है Gabh kit, जो एक डिब्बे में पाँच पाउच आते हैं, फाइव इन वन। ये देखिए, इसके बारे में बताने वाला हूँ, इसको हमें कौन सी बीमारी में उपयोग करना है, इसको हमें कैसे खिलाना है, ये सारी डिटेल जानकारी मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। आप वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन दबा ले। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें। देखिए, पशुपालन व्यवसाय से जुड़े किसानों की आज सबसे गंभीर समस्या उनके मादा पशुओं का समय से गर्मी में न आना एवं पशु कंसीव नहीं करना है। Gabh kit गर्मी में लाने की ऐसी पहली दवा है जो पशु को ठहराने की संभावना को भी बढ़ाती है। देखो, इसको खिलाने से पशु को ठहरने की भी संभावना बढ़ जाती है। ये देखिए, मैं आपको इसको खोल के बता देता हूँ। इस तरीके का डिब्बा रहता है और इसमें से इस तरीके से जमे हुए देखिए, day first, day second, day three, day four, day five, इस तरीके से पाउच जमे होते हैं। देखो, दो दो पैकेट लाल डिब्बे रहते हैं। ये देखिए, दो पीले और एक हरे कलर का रहता है। ये देखिए, पहला डिब्बा मैं आपको बता देता हूँ। प्रथम पाउच पहले दिन की दवा है जो कि पेट के कीड़ों को मारने का काम करेगी। ये देखिए, पहला पाउच क्या है कि पहले दिन खिलाना है, No.1 दे रखा है इसको, हमें पहले दिन खिलाना है। और यह दवा पेट में जो कीड़े रहते हैं पशुओं को डिवर्मिंग कराने का काम करेगी और उनको कीड़ों को मारने का काम करेगी। ये देखिए, मैं निकाल के भी बता देता हूँ, पूरी तरीके से आयुर्वेदिक है। ये देखिए, इस तरीके से पुड़िया निकलती है इसमें से और ये पेट के कीड़े को मारने का काम करेगी। ये देखिए, इस तरीके का पाउडर निकलता है इसमें से। बहुत बहुत बढ़िया रिजल्ट भी है। डिवर्मिंग हमें इस, यदि हम ये पाउडर खिला रहे हैं तो हमें पशुओं की डिवर्मिंग करवाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, इससे पशु की डिवर्मिंग हो जाएगी। ये देखिए, दूसरा पाउच हम बता रहे हैं, ये भी रेड पाउच है, डे सेकंड, अब दूसरे दिन खिलाना है। देखो, हमें नंबर वाइज खिलाना है और नंबर वाइज खिलाने में बिल्कुल भी गड़बड़ नहीं करना है। और यदि हम गड़बड़ करते हैं तो पशु को तो आराम ही नहीं होगा और उस पशु गर्मी में नहीं आएगा। ये देखिए, दूसरे दिन दूसरा पाउच देने की दवा है जो कि गर्भाशय की सूजन एवं संक्रमण को ठीक करने का काम करेगी। और डे थ्री देखिए, तीसरा पाउच पीला बता रहे हैं, ये हमें तीसरे दिन देना है। ये देखिए, तीसरा पाउच तीसरे दिन देने की दवा है जो पशु के शरीर में खनिज लवण की कमी को पूरा करती है। ये देखिए, इस तरीके का पाउडर निकलता है और ये पशु के शरीर में जो खनिज लवण की कमी हो जाती है उसको पूरा करने का काम करती है। देखिए, इस तरीके का पाउडर निकलता है इसमें से। देखो, सब पुड़ियों में से अलग अलग कलर का पाउडर निकलता है। तो ये तीसरे दिन देना है तीसरा पाउच। एक पाउच हमें रोज़ देना है और तीसरे नंबर का पाउच हमें तीसरे दिन देना है, जो कि पशु के शरीर में जितने भी प्रकार के खनिज लवण होते हैं उनकी यदि कमी हो जाती है तो उनको पूरा करती है। ये देखिए, चौथा पाउच हम बता रहे हैं, ये भी पीले कलर का है, ये हमें चौथे दिन देना देने की दवा है जो पशु के शरीर में ये भी खनिज लवण एवं विटामिन की कमी को पूरा करती है। ये देखिए, चौथा पाउच क्या करता है, पशु के शरीर में जितने भी प्रकार के खनिज और जो भी विटामिन की कमी होती है उनको पूरा करने की काम करती है। देखिए, चौथा पाउच इस तरीके से निकलता है और ये देखिए, इस तरीके का इसमें से पाउडर निकलता है।
ये देखिए, ये पाउडर क्या करता है, शरीर में खनिज लवण में विटामिन की भी कमी हो जाती है, उसको भी पूरा करता है। ये देखिए, इस कलर की पुड़िया निकलती है और पांचवा पाउच पाँचवें दिन देने की दवा है। ये देखिए, हरे कलर का है, जिसमें से दस कैप्सूल उपलब्ध है, जो कि एक ही बार में खिलाने हैं। इसके खिलाने के इक्कीसवें दिन के अंदर ही पशु गर्मी में आ जाएगा। ये देखिए, इसके अंदर हमें दस कैप्सूल मिलेंगे और वो दस कैप्सूल हमें एक साथ खिलाने हैं। ये देखिए, यदि हम ये ये देखिए, हम आप बता देते हैं, इसके अंदर से दस कैप्सूल निकलते हैं इस तरीके के। पांचवा पाउच पांचवें दिन देने की दवा है, जिसमें दस कैप्सूल उपलब्ध है, जो कि एक ही बार में खिलाने, ये भी हमें ध्यान रखना है। ये सारी पुड़िया हमें पांचवी पुड़िया एक ही बार में खिलानी है। इसके खिलाने के पशु इक्कीस दिन के अंदर ही पशु गर्मी में आ जाएगा। ये देखिए, इस तरीके के पाउच निकलते हैं और हमें पाँच दिन तक लगातार देना है और जैसे बताया गया उसी तरीके से यदि हम देते हैं तो हमें सौ परसेंट रिजल्ट रिजल्ट मिल जाएगा। पशुपालक की जो समस्या रहती है, उनका पशु गर्मी में नहीं आता है, हीट में नहीं आता है, वो समय से हीट में आ जाएगा। तो हम यदि Gabh kit powder खिला देते हैं तो यह किसी भी प्रकार की पशु के शरीर में न तो कोई गर्मी करेगा और न कोई नुकसान करेगा और जो रिपीट होता है पशु, उसको ठहरने की पूरी संभावना बढ़ाता है। देखो, गर्मी में लाने के साथ ये क्या करता है, पशु को ठहराने का भी काम करता है, इसलिए हमें यह देना चाहिए। बाकी हम जो भी दवाई देते हैं, मार्केट में बहुत सारी दवाई मिलती है, कैप्सूल मिलते हैं, बोलस मिलती है, वो क्या करती है, पशुओं को हम खिला देते हैं तो बाद में गर्मी हो जाती है और पशु बार बार रिपीट हो जाता है। यह खिलाने से पशु रिपीट नहीं होगा और बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। धन्यवाद।